बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत Abaya. तो इस Abaya की कटिंग और stitching आज हम सीखेंगे। आप इसे Apple Cut Abaya भी कह सकते हैं या फिर butterfly abaya भी कह सकते हैं। तो इस Abaya को नॉर्मली जो है वो सिक्सटी विद के fabric में बनाया जाता है, लेकिन आज मैं आपको इसे जो कम विद वाला जो fabric होता है फोर्टी टू वाला, उसमें किस तरह से आप बना सकते हैं वो मैं आपको सिखाऊंगी। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं इस Abaya की कटिंग और stitching. लेकिन इसे सिखाने से पहले मैं आपको इसकी ड्राफ्टिंग सिखाऊंगी पेपर पे, ताकि आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाए। तो आपको देखिए कपड़े को इस तरह से रख लेना है, फोल्ड करके लंबाई में हम इस तरह से रखेंगे। समझ लीजिए कि आपका कपड़ा है, फोर फोल्ड करके आपको रखना है इस तरह से। और ये जो विद वाला हिस्सा रहेगा यहाँ पे हमारी फोल्डिंग रहेगी और यही हमारा शोल्डर और स्लीव्स भी साथ में रहेगा। तो आपको इसकी लंबाई जो है वो थर्टी से थर्टी थ्री तक रखना है। उसके बाद जो लेंथ है आप अपने Abaya की रखिए जितनी आपको रखनी, फिफ्टी फाइव टू फिफ्टी सिक्स। उसके बाद जो मेन चीज़ हमारी है ये चौड़ाई हो जाती है। यहाँ से जो है हम नेक ड्रॉ कर लेंगे। तो नेक यहाँ पे हम जो फ्रंट भी रखेंगे और बैक भी रखेंगे, और लेकिन जो ये हमारी लंबाई रहेगी हमारी स्लीव्स रहेगी, यहाँ पे हम गोलाई का निशान लगा लेंगे। उसके बाद में जैसे आप ड्रेस की कटिंग करते हैं, जिस तरह से आप आर्म होल की यहाँ पे ड्राफ्टिंग करते हैं और उसके बाद में आप अपना जो है हिप का हिस्सा रखते हैं, कमर का रखते हैं, वो सब आप इसमें हल्का सा ड्रॉ कर लेंगे। लेकिन हमें जो है इस पर कटिंग बिल्कुल नहीं करनी है। बस हमारा जो हिप वाला हिस्सा रहेगा उससे हमें जो है वो सेवन इंच नीचे की तरफ आना है और सेम सेवन इंच हम बाहर की तरफ भी आ जाएंगे, यानी हमें चौड़ाई में भी बढ़ा लेना है यहाँ पे। बस यही मेन है इसके अंदर। तो हम यहाँ पे सेवन इंच एक्स्ट्रा यहाँ पे बढ़ा लेंगे और फिर इसी पॉइंट से हमने जो हमारी स्लीव्स की गोलाई मार्क की थी वो हम जॉइंट करेंगे। और जॉइंट करने के लिए हमें इस तरह से राउंड थोड़ा शेप देना होगा। तो आप इस शेप को देख लीजिए, सेम ऐसे ही शेप हम fabric पर भी देंगे। उसके बाद में नीचे आपको जितना रखना है उतना रखने के बाद में यहाँ से हम इसे सीधा कर देंगे। तो नीचे भी आपको बहुत ज़्यादा कम नहीं रखना, वरना चलने फिरने में आपको परेशानी हो जाएगी। और लास्ट में हम राउंड शेप देंगे। तो बस ये जो है इसकी ड्राफ्टिंग है इस तरह से। और आगे की तरफ स्लीव्स में हम यहाँ पे थोड़ा सा एक कफ की तरह पट्टी लगाने वाले हैं, बाकी इसमें कोई कटिंग नहीं है। बहुत ही ज़्यादा जो आसान तरीका है इसका इस तरह बनाना। तो आपको जो है ये स्लीव्स भी अपने हिसाब से रखना है। तो मैं यहाँ पे दो इंच चौड़ा जो है वो लगाऊंगी। तो इस Abaya को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे बटर क्रैप का fabric लिया है और ये पाँच मीटर है, क्योंकि इस fabric की जो विद है वो फोर्टी टू है और जब विद कम है तो हमें जो है ज़्यादा कपड़े की यहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी। लेकिन इस कपड़े का Abaya जो है बहुत ही खूबसूरत बनता है। अगर आपके पास जो है सिक्सटी विद का कपड़ा है तो इसमें जो है कम लगेगा। तो इस कपड़े को जो है कटिंग करने के लिए हमें इस तरह से फोल्ड करना होगा। देखिए अब आपको मैं इसकी विद दिखा देती हूँ, ये बहुत ही कम है। तो हमें जो है यहाँ पे डायरेक्ट कटिंग करनी होती है, तो जिसके लिए हमें ज़्यादा विद वाले कपड़े की ज़रूरत पड़ती है इस तरह का Abaya बनाने के लिए। लेकिन आज मैं आपको जो है कम विद के कपड़े में आप किस तरह बना सकते हैं वो तरीका आज मैं आपको सिखाऊंगी। तो कपड़े को हमें इस तरह से फोल्ड कर लेना है पहले। तो मैंने देखिए कपड़े को फोर फोल्ड करके रखा है और मैंने मेरा Abaya रख दिया है ताकि आप लोगों की समझ में अच्छी तरह से आ जाए कि हमें किस तरह से इसकी लंबाई और चौड़ाई लेनी है। तो ये हमारी जो है लेंथ हो जाएगी, देखिए यहाँ से यहाँ तक।
तो जितनी भी आपकी Abaya की लेंथ है उतना रखने के बाद में एक इंच एक्स्ट्रा लेंगे नीचे से फोल्डिंग के लिए, और ऊपर शोल्डर में यहाँ पे कोई भी जॉइंट नहीं है तो ऊपर हमें एक्स्ट्रा कपड़ा नहीं रखना है। तो यहाँ पे देखिए जितनी भी हमारी लंबाई है हम उतना ले लेंगे। और हम स्लीव्स की आप लंबाई देख सकते हैं आगे की तरफ कितना कम पड़ रहा है। अगर ये ज़्यादा विथ का कपड़ा रहता तो हमें जो है उसमें हो जाता, लेकिन हमारा जो है कम विथ का कपड़ा है तो वहाँ पे आप देख सकते हैं कि कपड़ा कम पड़ रहा है। तो हम आगे की तरफ जॉइंट लगाएंगे। तो किस तरह से लगाएंगे वो मैं आपको सिखाऊंगी। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे स्लीव्स का इतना हिस्सा कम है, तो यहाँ पे जो है लंबाई जो है 21 इंच ही आ रही है, लेकिन मुझे यहाँ पे 33 के ऊपर थोड़ा सा आगे की तरफ लेना है तो मैं यहाँ पे जॉइंट करूँगी। तो जितनी भी हमारी जो यहाँ पे Abaya की लंबाई है वो हम यहाँ पे ले लेंगे और ये इस हिस्से पे हम जॉइंट लगाएंगे। तो किस तरह लगाएंगे वो आगे वीडियो आप बगैर स्किप किए हुए देखिएगा तो इंशाल्लाह आपकी समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे जो है हम हमारे जो फैब्रिक को अब हाफ फोल्ड करेंगे। तो फैब्रिक को देखिए मैंने यहाँ पे इस तरह से फोर फोल्ड कर लिया है। अब जितनी लंबाई हमारी Abaya की ज़रूरत है उतना हम कट कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने इसे देखिए कट कर लिया है। अब जो हमारे पास ये बचा हुआ फैब्रिक है ये हम यूज़ करेंगे हमारी स्लीव्स की चौड़ाई को बढ़ाने के लिए, यानी आगे की तरफ जो हमारी लंबाई कम पड़ रही थी ये हम इसमें लगाएंगे। तो इस कपड़े को भी हमें जो है फोर फोल्ड कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए मैंने इस कपड़े को फोर फोल्ड करके रख दिया है सामने की तरफ। इसके बाद हम हमारी लेंथ ले लेते हैं स्लीव्स की, हमारे गले से लेके यहाँ तक। तो मैं यहाँ पे 34 पे निशान लगा रही हूँ, मुझे थोड़ी सी लंबी स्लीव्स चाहिए। आप 30 पर भी लगा सकते हैं, 32 पर भी लगा सकते हैं, जितनी लंबी आपको रखनी है आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद आप देख सकते हैं पूरा मैंने 5 मीटर कपड़ा इस तरह से यूज़ किया, जो एक्स्ट्रा कपड़ा था साइड का मैंने निकाल दिया है। उसके बाद में स्लीव्स की गोलाई हम रखेंगे। तो यहाँ पे हम मार्किंग कर लेते हैं। तो इस तरह से देखिए हमने शेप दिया है इसे। उसके बाद में ये हिस्सा देखिए जो हमने हिप के लिए एक्स्ट्रा रखा था, ये आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा टाइट नहीं रखें। उसके बाद में आप ये निशान देख सकते हैं जो हमने एक्स्ट्रा लंबाई में रखा था हिप का, फिर वहाँ से हमने यहाँ पे शेप दिया है। और ये हिस्सा जो है हमारा जो है राउंड रहेगा, ये नीचे वाला हिस्सा है, यहाँ पर भी हम इस तरह से थोड़ा सा जो है राउंड शेप देके इसकी कटिंग कर लेंगे, वरना जो ये नीचे वाला कोना है हमारे Abaya का वो लटक जाएगा। तो यहाँ पर भी देखिए मैंने हल्का सा शेप दे दिया है, बिल्कुल वैसे जैसे मैंने आपको पेपर पे सिखाया था। तो जो हमने मार्किंग की है उसकी कटिंग भी हम सेम इसी तरह से करेंगे। अगर आपको ये फैब्रिक ख़रीदना है तो मैं इसका लिंक दे दूँगी, तो आप भी ख़रीद सकते हैं। तो यहाँ पे अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। देखिए इस तरह से सेम इसी शेप में हमें कटिंग करना है और उसके बाद में हम यहाँ पे नेक भी ड्रॉ करके अपना कटिंग कर लेंगे। तो नेक के लिए हम यहाँ पे लेंथ ले रहे हैं 6 इंच, फ्रंट नेक है ये, आप कम या ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। और बैक नेक मैंने यहाँ पे 2 इंच लिया है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम बैक नेक कट कर लेंगे इस तरह से। उसके बाद में फ्रंट नेक हमें कट करना है, तो हम यहाँ उठा के अलग से कट करेंगे। तो यहाँ आपको संभाल के कट करना है। और आप देख सकते हैं दोनों नेक जो है वो आपस में जॉइंट है।
उसके बाद में हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो जितनी भी आपको स्लीव्स की चौड़ाई आगे की तरफ रखना है उतना आप रख सकते हैं। आप चाहे तो डायरेक्ट इलास्टिक भी लगा सकते हैं आगे की तरफ स्लीव्स में अपने, या फिर आपको पतली सी स्लीव्स बनानी है तो वैसे ही बना सकते हैं। लेकिन मैंने यहाँ पे जो है सेवन इंच लिया है क्योंकि मुझे थोड़ा सा चौड़ा बनाना था। उसके बाद में हम यहाँ पे नीचे राउंड शेप देंगे हमारे Abaya में। तो इस तरह देखिए हमारी कटिंग हो गई है। अब ये जो हिस्सा हमारा है इसे हमें जॉइंट करना है। तो जैसा हमने रखा है बिल्कुल वैसा ही हम सेम उसी तरह से रख के सामने की तरफ हम पिन लगा देंगे और इस हिस्से को जो है हम जॉइंट कर देंगे ताकि हमारा जो ये फैब्रिक है वो चौड़ाई में बढ़ जाए। तो इसे बस इस तरह से आपको जॉइंट करना है। तो आप अगर चाहें तो इसमें डिज़ाइन भी दे सकते हैं, पतली सी पाइपिंग भी लगा सकते हैं, या फिर अगर आपका दिल करे तो आप इसमें पतली सी लेस भी लगा सकते हैं। तो हम यहाँ पे सिर्फ इसे डायरेक्ट इसी तरह से जॉइंट कर रहे हैं क्योंकि इस Abaya को मैंने रोज़ पहनने के लिए बनाया है तो मैंने इसे simple ही रखा है, लेकिन आप इसे अच्छा खासा डिज़ाइनर Abaya बना सकते हैं। तो जितना भी हमारा यहाँ पे जॉइंट है हम चारों जॉइंट इस तरह से लगा देंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने जॉइंट कर दिया है इस तरह से। तो ये हमने जॉइंट करने के बाद में इसमें जो है कफ लगाना है, यानी हमारे जो स्लीव्स का आगे वाला हिस्सा है इसे हम यहाँ पे हाफ करके पहले इसका मिडल पॉइंट निकाल लेंगे। उसके बाद देखिए मैंने यहाँ पे एक पट्टी ली है, इसकी चौड़ाई जो है वो थ्री इंच है, यानी फोल्ड करने के बाद में थ्री इंच है, और लंबाई हम हमारी स्लीव्स के हिसाब से ले लेंगे। मैंने यहाँ पे सेवनटीन इंच लिया है। इस पट्टी की चौड़ाई भी जो है वो आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो सबसे पहले इस पट्टी को हम डबल करके इस तरह से Silai लगा लेंगे। तो यहाँ पे हम इसे पहले बंद कर देंगे Silai लगा के, उसके बाद में इसे अटैच करेंगे। तो इस पट्टी को लगाने में जो है वो बहुत ज़्यादा आसानी हो जाती है। तो आप चाहें तो यहाँ पे दो कलर की भी पट्टी बना के लगा सकते हैं। अगर आपने डार्क कलर का Abaya बनाया तो आप थोड़ा लाइट कलर की एक और पट्टी ले लीजिए साथ में, तो उसमें भी आप अटैच कर सकते हैं। तो आपको बस इस तरह से इसे रखना है और एक Silai लगा के अटैच कर देना है। इसके बाद में इसे हम फोल्ड करेंगे और फिर ऊपर से एक Silai लगा देंगे। तो यहाँ पे अगर आपको जो है simple इस तरह से पट्टी नहीं लगानी है तो आप जो है इलास्टिक भी लगा सकते हैं। डबल फोल्ड करके इलास्टिक उसके अंदर डाल दीजिए गोल घुमा के, तो आपकी जो है स्लीव्स आगे की तरफ से टाइट हो जाएगी। तो यहाँ पे देखिए मैंने इस पट्टी को लगा दिया है। अब इसे पलटने के बाद में एक पैर की Silai लेते हुए हम यहाँ पे इसके ऊपर Silai लगाएंगे। और अगर आपको जो है इसमें लेस लगानी है तो इस पॉइंट पे भी आप पतली सी यहाँ पे लेस लगा सकते हैं। तो सेम इसी तरह से हम दोनों स्लीव्स को बना लेंगे। मैंने अपने दूसरे चैनल पे अलग-अलग तरह की डिज़ाइनर लेस आप घर पे किस तरह से बनाते हैं मैंने वीडियो अपलोड की है, तो आप ज़रूर देखिएगा। मैं आपको जो है उस वीडियो का लिंक इंशाल्लाह दे दूंगी। और मेरे नए चैनल को आप ज़रूर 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 SUBSCRIBE करिएगा और मेरे चैनल को सपोर्ट ज़रूर करिएगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने दोनों स्लीव्स को बना लिया है। तो स्लीव्स बनाने के बाद में हमें लास्ट में साइड की Silai लगानी होगी, लेकिन उससे पहले जो है हम जो नेक बना लेंगे इसके अंदर। तो नेक बनाने के लिए हम यहाँ पे पहले क्रॉस पट्टी कट करेंगे। तो मैंने यहाँ पे डेढ़ इंच चौड़ी क्रॉस पट्टी कट कर ली है। दो पट्टियाँ हमें कट कर लेनी है। उसके बाद में इन पट्टियों को हम इस तरह से क्रॉस करके जॉइंट कर लेंगे।
उसके बाद में हम इसे डबल करेंगे और फिर बड़ी Silai लगाएंगे। अगर आपको डायरेक्ट इस तरह की क्रॉस पट्टी करके गले में लगानी आती है तो अपने हिसाब से नेक डिज़ाइन बना सकते हैं। डायरेक्ट भी आप सेम उसी शेप में कपड़े को कट करके भी नेक डिज़ाइन उसकी कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे हम क्रॉस पट्टी बना के इस तरह से Silai लगा के फिर उसे अटैच करेंगे। तो जो भी तरीका आपको आसान लगता है बना सकते हैं। तो हमने यहाँ पे Silai लगा दी है। अब इस पट्टी को हम थोड़ा सा खींच लेंगे। उसके बाद में हम यहाँ से इसे सीधा कर देते हैं। तो नेक को आपको बिल्कुल सीधा रखना है और इस पट्टी को गोल घुमाते हुए हम Abaya में इस तरह से लगा देंगे और उसके बाद में हमें इसे टर्न करना है और फिर इसके ऊपर हम एक Silai लगा देंगे। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से घुमाते चले जाना है। तो यहाँ पे हम इसे इस तरह से अटैच कर देंगे और फिर इसके बाद में ये जो जॉइंट वाला हिस्सा है यहाँ से हम दोनों एक के ऊपर एक रख के फिर उसे पलट देंगे। तो यहाँ पे मैंने नेक डिज़ाइन जो है इसकी बना ली है। तो हमने नेक भी बना दिया है। अब हमें यहाँ पे साइड की Silai लगानी है। तो हम यहाँ पे जो है एक एक इंच छोड़ते हुए Silai लगाएंगे और लास्ट में नीचे की तरफ हमें फोल्ड करना है। तो हम यहाँ पे डबल फोल्ड करके उसके बाद में Silai इस पर लगा देंगे। मैंने जो है अपने चैनल पे और भी Abaya की वीडियो अपलोड की है, आप ज़रूर देखिएगा। उसका लिंक मैं इंशाल्लाह दे दूँगी आपको डिस्क्रिप्शन में। और Hijab inner cap की वीडियोस भी मेरे चैनल पे है। और भी अगर आप किसी तरह का जो है Abaya या Hijab कैप सीखना चाहते हैं तो आप मुझे उसकी फ़ोटो जो है इंस्टाग्राम पे भेज सकते हैं। तो आप मेरे इंस्टाग्राम को ज़रूर फॉलो कीजिएगा। तो यहाँ पे जो है हम लास्ट में नीचे की Silai लगा रहे हैं इस तरह से फोल्ड करके। तो आप देख सकते हैं माशाल्लाह हमारा जो Abaya है बन के बिल्कुल तैयार है और इसे जो है मेरी बेटी ने पहना है। तो आप इसकी लंबाई देखिए, चौड़ाई भी आप देख सकते हैं इसके अंदर मैंने जितनी चौड़ाई ली थी। अगर आपको इसे थोड़ा सा कम बनाना है तो आप अपने हिसाब से जो हमने एक्स्ट्रा कपड़ा लगाया था स्लीव्स के लिए वो आप कम भी रख सकते हैं। लेकिन ये पहनने के बाद में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत दिखाई दे रहा है और मैंने कलर भी ऐसा चूज़ किया है, बहुत ही प्यारा लग रहा है, आप देख सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर मेरा वीडियो आपको ज़रा सा ही पसंद आए तो इसे लाइक करें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें और चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE करें। तो मिलते हैं इसी तरह की एक और नई वीडियो में। जब तक के लिए दुआओं में याद रखिए। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।